बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं इजाज़ अंसारी और आप देख रहे हैं इजाज़ अंसारी फूड सीक्रेट्स। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे पास आज मैं आपके लिए रमज़ान स्पेशल ऐसा रोल लेके आया हूँ। इसकी फीलिंग बहुत ही नेक्स्ट लेवल की होने वाली है। ऊपर से क्रिस्पी लेकिन अंदर से ऐसा हम टेस्ट डेवलप करेंगे कि पहली दफ़ा ही जिसने एक बाइट ले ली, सवाल ही नहीं पैदा होता कि वो तारीफ़ किए बगैर रह सके। स्टार्ट में ही आपको इंशाल्लाह पता चल जाएगा। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे सबसे पहले अपनी खुशबुएँ तैयार करनी है, फ्लेवर निकालना है। तीन से चार चम्मच लेंगे कुकिंग ऑयल, इसमें हाफ टी स्पून वन टी स्पून ज़ीरा और ये एक चुटकी इसमें हम राई दाना ऐड कर देंगे। लेवल का करारा बनाएगा इससे। अगली चीज़ अजवाइन एक चुटकी और अदरक लहसुन का पेस्ट या खाली लहसुन आपने कूट के इसमें ऐड कर देना है एक चम्मच, ठीक है। अब आपने लो से फ्लेम के ऊपर इन चारों चीज़ों को भूनना है। ये ऐसी खुशबू और फ्लेवर लेके आएंगे ओवरऑल रोल के अंदर कि आपको एक सरप्राइज़ मिलेगा कि इतना फ्लेवर आया कैसे। लेकिन ख़ास बात, आपने इनको जलाना नहीं है, लो से फ्लेम के ऊपर इनको आपने रोस्ट करना है, तभी इनकी खुशबू और फ्लेवर निकलेगा। उसके बाद चिकन का कीमा है हमारे पास, ये तकरीबन हाफ फिले है जिसका मैंने कीमा किया था अभी चॉपर में, तो इसको आपने ऐड कर देना है। अब जब आपने कीमा पकाना शुरू करना है ना, स्टार्ट में ये चिपकेगा, उसके बाद क्या करेगा, ये सेपरेट हो जाएगा और पानी थोड़ा सा छोड़ेगा। आपने इसको भूनना है अच्छे से ताकि इसका ये पानी ड्राई हो जाए और इसी दौरान पाँच से सात मिनट में ये कीमा डन हो जाएगा, यानी कि पक जाएगा, ठीक है। बहुत टाइम ये नहीं लेता, बस आपने इसका पानी ज़रूर ड्राई कर लेना। उसके बाद नमक इसमें वन टीस्पून, लाल मिर्च का पाउडर भी वन टीस्पून जाएगा और सबसे अहम चीज़ काली मिर्च हाफ टी स्पून, थोड़ी सी हल्दी ऐड कर देंगे और बस, और कोई मसाला आपने यहाँ पे इसमें ऐड नहीं करना, ठीक है। अच्छे से इसको पकाएंगे जब तक कि आपको लगे कि ये मसाले जो हैं वो भुन गए हैं एक दो मिनट में, तब इसमें हम वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। तो रोल के अंदर ये बारीक लंबाई की जो कटिंग है ये अच्छी लगती है, ठीक है। तो इसलिए मैंने ये कि गाजर है एक प्याली, एक प्याली बंद गोभी है और एक प्याली हमारे पास शिमला है। ये तीनों वो वेजिटेबल्स हैं जो मेन रोल का फ्लेवर लेके आती हैं, ठीक है। ये आपने ज़रूर ऐड करनी है। और दो से तीन हरी मिर्चें बारीक कटी हुई। अब आपने इन सब चीज़ों को पकाना है। अब यहाँ पे होगा क्या, सब्जियाँ जो है ये थोड़ा सा पानी छोड़ेंगी, ठीक है, जिसको आपने ड्राई करना है, पकाना है। आपने इनको पकाते जाना है कब तक, जब तक सब्जियाँ जो पानी छोड़ेंगी वो ड्राई नहीं हो जाता, ठीक है। पानी का आपने छिड़काव इसके ऊपर एक्स्ट्रा कोई नहीं करना, ये अपने पानी में सब्जियाँ पक जाएंगी और सॉफ्ट हो जाएंगी। आपने इसको तब तक पकाना है जब तक ये सब्जियाँ सॉफ्ट नहीं हो जाती। ये देखें जैसे हो गई हैं, ठीक है। इससे ज़्यादा ओवर कुक हम इसको नहीं करेंगे। अब हमने इसको उतार लेना है। शानदार से इसका फ्लेवर तैयार हो चुका है, लेकिन अभी इसके अंदर कुछ और चीज़ें हैं जो जाना बहुत ज़रूरी है। खूबसूरत सी बड़ी सी प्लेट में इसको ऐड कर देंगे और पैन को, बॉल को, प्यालियों को, हर चीज़ों को अच्छे से साफ़ किया करें। खाने वाली चीज़ थोड़ी सी जो है मिकदार में वो भी ज़ाया नहीं होनी चाहिए। प्लेट में रख देंगे ताकि ये फिलिंग ठंडी हो जाए। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शन है इसको क्रीमी करने की, एक तो ये है कि इसके अंदर हम मोज़रेला या चेडर चीज़ ऐड करते हैं, लेकिन वो बहुत महंगी होती है।
तो उसका सब्सटीट्यूट हम ऐसा करेंगे कि हमारे पैसे भी ज़्यादा ना लगे और शानदार सी चीज़ भी तैयार हो जाए, मज़ा भी आ जाए, ठीक है। तो उसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे यहाँ पे मेयोनीज़ और केचप, ठीक है। तीन तीन टेबल स्पून मैंने दोनों चीज़ें ले ली हैं। इससे क्या होगा, इससे भी कमाल हो जाएगा, इससे जादू हो जाएगा और सच में ऐसा ही होगा, ठीक है। इसकी जो ख़ास वजह है जिस वजह से मैं यूज़ कर रहा हूँ वो इसके अंदर एक क्रीमी टच लेके आना हमने, ठीक है। जब रोल को खाया जाए तो अंदर से वो क्रीमी सा हो, ना कि वेजिटेबल्स मुँह को लग रही हों। अच्छे से इसको कर देंगे मिक्स, और मिक्स करने के बाद दुनिया का सबसे आसान काम क्या होता है, रोल या समोसा बनाना, ठीक है। किस तरह से फोल्डिंग की जाती है वो मैं आपको सिखाऊंगा, लेकिन उसके लिए हमें चाहिए यहाँ पे थोड़ी सी लेई, ठीक है। तो डेढ़ टेबल स्पून पानी में डेढ़ टेबल स्पून ही मैदा ऐड करके अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे, ठीक है। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हमें चाहिए एक रोल पट्टी। रोल पट्टी जो है याद रखिएगा ये स्क्वेयर होती है, मतलब चौरस होती है, प्योर लंबाई चौड़ाई में नहीं, बिल्कुल चौरस होती है। अब यहाँ पे फिलिंग हमारे पास जो है जिसको हमने ठंडा किया हुआ है ये इसके अंदर ऐड करेंगे। ये हमने ठंडा इसलिए किया, अगर ये गर्म ही ऐड कर देना तो ये रोल पट्टी जो है वो फट जाती होती है, ठीक है। लेई लगाएंगे फ्रंट वाली साइड पे, ठीक है। और ये आपने तिरछा ही रखना है रोल पट्टी को। रोल पट्टी की रेसिपी, समोसा पट्टी की रेसिपी मेरे चैनल पे है, मैंने पिछले हफ्ते लगाई थी, जाके देख लें, बहुत ही आसान काम है ये बनाना, ठीक है। कोनों को पहले उठाएंगे, उसके बाद इस साइड को आपने टाइटली घुमाना है, ठीक है। ढीला ढीला नहीं इसको रखना, टाइटली आप इसको घुमाना, इतना टाइटली नहीं कि पट्टी फट जाए, लेकिन इतना कि इसके अंदर सलवटें ना आए, ठीक है। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये सब तैयार है, इनको आप चाहें तो फ्रीज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक बड़ी अहम चीज़ है जो मैं आपको सिखाने वाला हूँ, ठीक है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहम चीज़ ये, कभी भी समोसा रोल या पट्टी वाले हों या वो खुद से बनाई हुई डो के हों, मोटे वाले देसी समोसे, कभी भी समोसा या रोल को आपने हाई फ्लेम के ऊपर फ्राई नहीं करना। क्यों? देखिए ये मैंने लो से फ्लेम के ऊपर इनको फ्राई कर रहा हूँ, इससे क्या होगा, ये क्रिस्पी तो होंगी होंगी, इसके ऊपर बबल्स नहीं आएंगे, ठीक है। जब हम थोड़े से मीडियम टू हाई फ्लेम के ऊपर इनको फ्राई करते हैं ना, ऊपर बबल्स आ जाते हैं, क्रिस्पी ख़राब हो जाता है और लुक भी बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, ठीक है। इन चीज़ों का बस आपने ख्याल रखना है ताकि पता चले आपने ये रेसिपी सीखी है इजाज़ अंसारी फूड सीक्रेट से। चले जी फाइनल की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो बातों का मेरे पास शानदार चिकन रोल रेसिपी तैयार है। इसी तरह चिकन समोसा रेसिपी के लिए, Aftar Recipe के लिए, रमज़ान स्पेशल रेसिपी के लिए हमारे चैनल के सेक्शन जाइए। दुआ में रखिए, तक अल्लाह हाफिज़।